नमस्कार दोस्तों मैं गोरव एक बार फिर से आप सब का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार स्वाध्याइसी रिवी तो आपका टाइम नहीं लेते हुए हम सुरू करेंगे हमारे कोशन यूपी टीपल सी में आए वे सभी एक्जाम में कोशन है और इन कोशन का आपक आपको परक सकते हो ठीक है डाको अगर लोग अगर महां से पढ़ते हो तो आपको पता चलजाएगा कि हम जो पढ़ रहे हैं वो सचमे एक्जाम में आता है यह तो ये सभी कोशन एक्जाम में यूपी टिपलसी के एक्जाम में आए हुए है आप लोग चेक कर सकते हो अच्छे से ठीक है तो हम सुरू करते है आपका कोशन तो आपका पहला कोशन क्या कहता है पहला कोशन आपका कहता है कि स्रोता के लिए किस स्रोणाम का प्रियोग किया जाता है और ये किलास हमने कब की है ये किलास आज ही हमने सुभा के टाइम खतम की है आज ही हमने पुरुसवाचक सुरुनाम क्या है सुरुनाम आज ही सुरु किया है और उसके अंतरगत हमने पुरुसवाचक सुरुनाम को कंप्लेट किया है ठीक है ना तो आप लोग समझ सकत हो तो कि सुरोता और मैंने सेम इसी लैंग्वेज में आपको बताया था कि वक्ता या लेखक सुरोता एक था वक्ता मैंने कहा था ये क्या है ये वक्ता है या लेखक है और ये दूसरा सुरोता है और ये क्या है ये अन्या पुरूस है ये का था ना मैंने कि ये सुरोता है मैं स्रोता के लिए कि सवरणाम का प्रयोग किया जाता है? उत्तम पुरस सवरणाम का, मध्यम पुरस सवरणाम का अन्य पुरुस सवरणाम का या अप्यूक्त में से सभी गलत है。 बताइए क्या किया जाता है? उफ्शन नमबर A, B या C? बताईए A, B, C या फिर D, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा आंसर दीजे आप लोग तो किसका आपका मध्यम पुरुष किसका सुरोता के लिए हम किसका प्रियोग करते है मध्यम पुरुष का किसका मध्यम पुरुष की तो उत्म पुरुष के लिए हम प्रियोग करते हैं मैं और हम का ठीक है ना अगर बात कुरू अन्य पुरुष की तो इसके लिए प्रियोग करते हैं वे ये ये है वे है इन सभी का प्रियोग इसके लिए करते हैं हम लोग अन्य पुरुष के लिए करते हैं तो इसका राजाता है पुस्वा चक्सवर नाम में कितने भेध होते हैं कितने होते हैं एक तीन दोचार साथ कितने होते हैं option number A B C या फिर D comment करके answer आप लोग क्या होगा तो आपका answer क्या हो पुरूस और नमबर तीन पर क्या हो जाएगा अन्या पुरूस हो जाएगा ठीक है क्या हो जाएगा अन्या पुरूस हो जाएगा तो कुशन नमबर तीन देख लेते हैं कुशन नमबर तीन क्या कहता है हम लोग देखते हैं कुशन नमबर तीन कहता है क्या आप घर भी जाएं दिखाई दे रहा है न अच्छे से ठीक है वाक्या में रेखांकित पद है मुझे लग रहा है कि आप लोग को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा ठीक है आप लोग को दिखाई दे रहा है चलिए तो option number A, B, C या फिर D तो answer क्या हो जाएगा क्या आप घर भी जाएंगे इसमें आप जो है ये रेखांकित है रेखांकित पद क्या है आप संग्या है विशेशन है स्वर नाम है किरिया है क्या है आप संग्या है स्वर नाम है विशेशन है किरिया है तो बताई क्या है option number C क्या है सवर नाम आपका प्रियोग हम कहां पर करते हैं निजवाचक सवर नाम में हम आपका प्रियोग करते हैं और अगर बात करता हूं मैं पुरुस वाचक सवर नाम के मध्यम पुरुस में किसमें मध्यम पुरुस में आधर के लिए मैं लिख देता हूं आधर के लिए किसका प् है पताइए हिंदी में कुल कितने सुवर है चोदा ग्यारा तेरा पाँच तो हिंदी में कुल कितने सुवर है हिंदी में 4 कितने है ग्यारे option number 20 का RAT ANSOR हो जाएगा अगर किसी को कोई भी दिक्कत है तो या संगया से या वहां से class लेज़े, आप लोग इसे देखने के लिए playlist में जाएए और playlist में जाके आप लोग class ले सकते हो, वहां पे आपको अलग से playlist हिंदी की बनी मिल जाएगी, question की अलग और theory की अलग मिलेगी आपको playlist, तो आप लोग वहां से समझ सकते हो, अगर आपको भासा में, या हिं सवर नाम में, संग्या में, किसी में भी दिक्कत है, क्योंकि सवर नाम का topic हमने सुबह ही सुरू किया है, तो आप लोग वहां से देख सकते हो, तो option number B, इसका right answer क्या हो जाएगा, option number B हो जाएगा, ठीक है, अगर question number 5 की बात करता हूं, तो निमलिकी शब्दों में से विशे कौन सा होगा, मजहब, नैतिक, पीडा, या फिर आपका अग्यान, क्या हो जाएगा, अग्यान, तो क्या हो जाएगा, option number A, B, C, या फिर D, बताए, option number A, B, C, या फिर D, क्या हो जाएगा, बताए, option number A, B, C, या फिर D, तो नैतिक, यहाँ पर क्या हो जाएगा, विशेशन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, option number 20 का, right answer हो जाएगा, ठीक है, एक विशेशन, एक शब्द नहीं, एक विशेशन, शब्द नहीं है, सोरी, एक विशेशन, शब्द नहीं है, एक विशेशन शब्द नहीं है इनमें से विशेशन कोड नहीं है लजीला लाडला लांचन या लापता तो उप्शन नमबर ए बी सी या डी देखिए अगर आपको विशेशन में दिक्कत है तो हमारा जो नेक्स टोपिक होगा हमने संग्या को किलियर किया स्वर नाम को किलियर कर रहे है कल स क्लास क्या उसके बाद हम देखेंगे संग्या को सोरी विशेशन को तो आप लोग आईए और अच्छे से क्लास लीजिए वहाँ पर छोरी में आप लोग अच्छे से क्लियर कर सकते हो तो लजीला लाडला लांचन या फिर लापता तो कोशन नमबर 6 का अंसर क्या हो जो विशेशन नहीं है लांचन हो जाएगा जो विशेशन नहीं है और सभी क्या है आपके विशेशन शब्द है राम की गाएं बहुत काली है इस वाकिया में काली शब्द क्या है बताइए बहुत काली है या काली है यह तो प्रीविशेशन हो जाएगा अगर काली की बात करो तो गाएं की विशेशता है कि वह काली है कैसी है आपकी काली है टो क्या है काएक का गुन है काला होना तो क्या है आपका विशेशन है क्या है option number C इसका right answer क्या हो जाएगा विशेशन हो जाएगा आठ को देख लेते हैं हम लोग निम्मे से किस वाक्या में विशेशन का परियोग हुआ है किस वाकिय में विशेशन का परियोग हुआ है अपने त्यारे को जाची अच्छे से और देखिये किस वाकिय में विशेशन का परियोग हुआ है बताईए किश वाक्य में विशेशन का प्रियोग हुआ है राम जाता है सीता फल खाती है मेरी गाएं काली है जल्दी उठना स्वास्त वर्दक होता है तो क्या हुआ अप्शन नमबर A, B, C या फिर D तो मेरी गाएं काली है गाएं की विशेशता क्या है? गाएं क्या है? विशेश है और विशेशन क्या है? काली तो काला होना उसका क्या है? गुण वाचक विशेशन है क्या है? गुण वाचक विशेशन है कॉशन नमबर नो को देखते है यह चांदी खोटी सी दिखती है यह चांदी खोटी सी दिखती है खोटी सी विशेशन क्या प्रकार है गुण है इसका संख्या वाचक है परिणाम वाचक है पुर्णांक बोधक है बताइए option नमबर A B C या फिर D तो राइट आंसर क्या हो जाएगा देखिए यह चांदी खोटी सी है खोटी सी दिखती है बहीं चांदी की विशेशता कैसी है कि वह खोटी सी दिखती है तो खोटी होना उसका क्या है एक तरह से गुण है या अवगुण है तो यह किस में आएगा गुण वाचक कि विशेशन में आएगा option number a इसका right answer क्या हो जाएगा आपका 9 का option number a हो जाएगा क्या हो जाएगा option number a इसका right answer हो जाएगा तो question number 10 को देख लेते हैं क्या कहता है धुन्दला शब्द में विशेशन है जैसे यह चांदी खोटी सी दिखती है उसी परकार यह है यह हैं किा इक न हमता है यहца में गूंदली से दिख रहा है यह लाइट मुझे धुंदली सी दिख रही है ठीक है ना भài लाइट जो थो जो यह श्युक्रा क्या है धुंदला क्या है संख्याफा वाचक गुण मोचद सारणामिक उपयुक्थ मेंसे कोई नहींों option number a b c या फिर d तो बताइए comment करिए और answer दीजिए कि option number a b c या फिर d तो right answer क्या हो जाएगा option number a b c या फिर d तो right answer हो जाएगा आपका गुण वाचक विशेशन का उधारन है किसका गुण वाचक विशेशन का example यह होगा question number 11 को देखते है कारिय को करने या होने का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते है बताइए कारिय के होने का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते है देखिए चा कहते है काल कहते है संग्या कहते है किरिया कहते है विशिशन कहते है राम घर है राम घर अगर मैं कहूं राम घर जाता है ठीक है अगर मैं कहूं कि राम सोता नहीं अगर मैं कहूँ कि राम खाना खाता है राम खाना खाता है तो कारिय का किसी कारिय के करने या होने का बोद करने वाले शब्दों को क्या कहते है देखिए आप समझ जाएंगे राम घर क्या कुछ समझ में आया राम घर क्या नहीं आया लेकिन जैसे मैंने कहा राम घर जाता है तो जाना क्या है किरिया है तो किरिया से हमें पता लगा कि काम हो रहा है काम हो रहा है जाने का ठीक है ना काम के करने या होने का बोद राम खाना खाता है राम खाना कुछ समझ मैं राम खाना नहीं आया लेकिन जैसे ही मैंने कहा राम खाना खाता है क्या करता है राम खाना खाता है तो खाता है समझ में आते ही आपको बतला कि कारिय के करने का बोध हो रहा है कारिय के होने का बोध होता है तो कारिय का होने का बोध कराने वाले शब्दों को किरिया कहते है Option number C is correct answer हो जाएगा Option number C अब देखिए किरिया के मूल रूप को क्या कहते है बताइए किरिया के मूल रूप को क्या कहते है option number a है आपका पद रूप दातू शब्द तो किरिया के मूल रूप को क्या कहते है धातू कहते है तो option number c right answer क्या हो जाएगा option number c हो जाएगा Question number 13, करम के अधार पर किरिया के कितने भेध होते हैं तो करम के अधार पर किरिया के कितने भेध हैं आपका 3, 4, 6, 2 तो option number A, B, C या फिर D तो answer दीजे option number A, B, C या फिर D तो करम के अधार पर आपके किरिया के कितने भेद होते है तो करम के अधार पर किरिया के कितने भेद है दो भेद है तो option number D is correct answer हो जाएगा कौन सा होगा तो करम के अधार पर किलिया के दो वेद होते हैं सकर्मक और अकर्मक तो option number D is correct answer हो जाएगा question number 14 उसने नहा कर भोजन किया उसने नहा कर भोजन किया इस वाक्य में नहा कर निमलिकित में किस किरिया का उधारन है उसने नहा कर भोजन किया इस वाक्य में नहा कर निमलिकित में किस किरिया का उधारन है संयुक्त किरिया का परिनार्था किरिया का दू कर्मक किरिया का पूरुकालिक किरिया का सिर्क्त किरिया होगी चल पड़ा, क्या चल पड़ा, जहां दो या दो से अधिक किरिया एक साथ मिल जाती है, परिणार्था किरिया होती है, जहां पर कारे को करने की या होने की परिणा दी जाती है, आपका दू करम किरिया क्या होती है, जहां दो करम क्या उशक्ता होती है, उसने नहाकर भोजन किया अर्थात, उसने नहाकर भोजन किया, पहले नाया, फिर भोजन किया, तो पूर काली किरिया इसका रहाइट आंसर क्या हो जाएगा अप्शन नमबर डी इसका रहाइट आंसर क्या हो जाएगा अप्शन नमबर डी क्या हो जाएगा अप्शन नमबर डी हो जाएगा और उसके बाद क्या बचा उसके बाद आपका किरिया आएगा क्या किरिया को बहुत अच्छे से हम लोग किलियर करेंगे किरिया तो पूरकालिक किरिया उसमें ही आ जाएगा आप समझ जाओगे अच्छे से तो option 14 का answer क्या जाएगा D पूरकालिक किरिया next question आपका क्या कहता है उस विकल्प का चैन करें जो दिये गए वाकिय में किरिया के भेद का भेदवाला सही विकल्प है किरिया के भेदवाला सही विकल्प है तो रोहन चाय पीकर रोहन चाय पीकर बैठ गया, तो बताइए, भई, रोहन चाए पीकर बैठ गया, तो रोहन जो है, वो चाए पीकर बैठ गया, इसमें परणाता किरिया का प्रयोग हुआ है, नाम धातु का, पूरकालि किरिया का, यजा संयुक्त किरिया का, तो मैंने आपको बताया है, कि जब भी कर आ जाए, पहले चाय पी फिर बैठा, तो कर का प्रियोग किया गया है, तो क्या हुआ आपका, पूर काली किरिया हो जाती है, option number C, क्या हो जाएगा, option number C हो जाएगा, और इसके बारे में फुल डिटेल के लिए आपको छेवरी की किलास लेनी होगी, जो सुबह 9 बजे होती है, ठीक है, तो वहाँ से अच्छे से, सब कुछ किलियर हो जाएगा, हतियाना में कौन सी किरिया है, हतियाना में कौन सी किरिया ह परिणार्थक, संयुक्त, अनुकरनात्मक या नामदातू किरिया, तो क्या हो जाएगा, रैट आंसर क्या हो जाएगा, आपका हतियाना में कौन सी किरिया है, परिणार्थक, संयुक्त, अनुकरनात्मक या नामदातू, तो option number D, नामदातू किरिया का प्रयोग क्या गया है हातिया नामे नाम दातु किर्या का प्रयोग क्या गया है हातिया नामे तो निमलिकित प्रश्ण में से चार विकल्प में से उस विकल्प का चैन करें जो किर्या के भेद वाला सही विकल्प है किसका किर्या के भेद वाला सही विकल्प है दीपा ने गाएं को चारा डाला क्या किया दीपा ने गाएं को चारा डाला नाम धातू दू करमक परियोग किया गया है तो क्या हो जाएगा सत्रवे का रहा टांसर क्या हो जाएगा आपका दीपा ने गाएं को चारा डाला तो दीपा ने किसे चारा डाला गाएं को डाला तो चारा और गाएं दो करम हुए तो दू करम किरिया का प्रियोग किया गया है option number B इसमें चारा और गाएं दो करम हैं तो आपका क्या क्या चारा खिलाया खिलाना किया है किरिया लेकिन चारा और गाएं किया है दो करम है तो दू करम किरिया का इसमें प्रियोग किया गया है अप्शन नमबर बी अठारे को देखते है किस वाक्या में किस वाक्या में पूर्ण दू करम किरिया का प्रियोग किया गया है अप्शन नमबर ए मोर नाच रहा है ठीक है मोहन महेश रगुन हो गया ममता ने कुत्तों को रोटी खिलाई इन में से कोई नहीं तो अठारे का राइट आंसर क्या हो जाएगा अठारे का राइट आंसर बताईए कि अठारे का राइट आंसर क्या हो जाएगा वे देखे किस वाक्या में पूर्ण दूई कर किरिया का प्रियोग किया गया है मोर नाच रहा है रहा है क्या किरिया है नाच यह क्या है आपका करम हुआ एक नाच रहा है ठीक है ना महेश रुगुन हो गया ममता ने कुत्ते को रोटी खिलाई खिलाना क्या है किरिया लेकिन रोटी और कुत्ते करम हुए क्या हुए करम तो हे एठारवा क्या कहता है आपको 19 वख कहता है आचारिय किशोरिदास वाजपई के नाम से हिंदी में कितने कारक है आचारिये किशोरिदास क्या आचारिये किशोरिदास वाजपई के मत्र से हिंदी में कितने कारक है कितने कारक है देखी आचारिये किशोरिदास ने हिंदी में कितने कारक माने है तो इन्होंने 6 कारक माने हैं, कितने 6 कारक माने हैं, इन्होंने कितने कारक माने हैं, 6 माने हैं, तो निश्विका राइटांसो क्या हो जाएगा, 6 माने हैं, वैसे मूल रूप से कितने होते हैं, 8 लिजिए, next question यही आ गया, कि कारक के भेद हैं, बताइए, कारक के भेद हैं, का 678 option number A B C या फिर D answer दीजे आप लोग कितने हैं तो क्वारक के 8 भेद होते हैं कितने 8 भेद होता है कौन कौन से करता ने करम को करण से संपरदान करता ने करम को करण से के द्वारा संपरदान को के लिए अपदान से अलग होने के अर्थ में संबंद कागी के अधिकरन में पर और संबोदन हेरे तो कितने हुए आठ परकार होते हैं कारक के कितने परकार होते हैं कितने परकार होते हैं हिंदी में हिंदी में हिंदी में क्या हुआ हिंदी में कारक की विवक्तियों से कितने भेद माने जाते हैं हिंदी में कारक की विवक्तियों से कितने भेद माने जात सब्सक्राइब करताने करम को करण से संपरदान को के लिए अलग होने के अर्थ में संबंद काकी कि अधिकरन में पर संबोधन नहीं है सब्सक्राइब के थैं कितने बेद हैं ठीक है आप अगर तेश्वेगी बात करते हैं सिख्षक ने पार्ट पढ़ाया इस कारक का प्रियोग किया गया है बताइए सिख्षक ने पार्ट पढ़ाया इसमें किस कारक का प्रियोग किया गया है वै करता ने तो किसका आपका करता का प्रियोग किया गया है करता का प्रिय कि चिन कौन सा है तो को ने से में आप अगर याद होगा आपको तो होगा करता ने तो क्या होगा करता का क्या होगा ने होगा option number 20 का रहाइट आंसो क्या होगा 24 का रहाइट आंसो क्या हो जाएगा और question number 24 का रहाइट आंसो क्या हो और डोक्टर के पास चली जाएगी अगर बिल्ली छत से कूद गई लेकिन हमारा वाक्या है कि बिल्ली छत से कूद गई या कूद पड़ी तो वाक्या में किस कारक का प्रयोग किया गया है अधिकरण, करम, संपरदान या अपादान तो किसका प्रयोग किया गया है 25 में दूगती है अब कर्ण निकलती है लेकिन यहांपर अलगाओ की हो रही है तो अपदान का रुका प्रियोगिए क्या गया है 26 क्या कहता है हिमाल्य से गंगा निकलती है सेम ऐसा ही कोशन है बस समझने की थोड़ा फेर है हिमाल्य से गंगा निकलती है किस का रख का प्रयोक्या गया है करम करन का करम का अपदान का या संबंद का तो हिमाले से गंगा क्या हो रही है हिमाले से गंगा अलग हो रही है तो से अलग होने के अर्थ में अपदान का रक्स में होता है किसमें से अलग होने के अर्थ में हिमाले गंग के लिए बदल दिया गया है कि छट से इंट गिरी भाई जब छट से इंट गिरेगी अर्था तो छट से इंट अलग हो जाएगी तो क्या हुआ आपका अपादान कारक से अलग होने के अर्थ में तो 27 कांसर क्या हो जाएगा अपादान कारक हो जाएगा ठाइस की बात करते हैं भूतकाल के कितने भेद हैं बताइए अब भूतकाल को किलियर करने के लिए तो आपको थियोरी की किलास लेनी होगी तो जाईए और playlist में बिल्कुल clear कर लेजिए, बिल्कुल एक्दम clear हो जाएगा आपको आसानी से तो भूतकाल के कितने भेद होते हैं? भूतकाल के 6 भेद होते हैं अब 29 कोशन की बात करते हैं, 29 कोशन क्या कहता है? 29 कोशन हमें यह कहता है कि भूतकाल में बदलिये, मा सोती है, मा सोएगी, मा सोती, मा सोने वाली है, मा सो रही है तो भूतकाल में बदलना है किसको? कि मा सोती है, मा सोती है, इसे भूतकाल में बदलिये सेंटेंस को तो वाक्य को भूत काल में बदलेंगे, तो मा सोती थी, तो option number 20 का right answer क्या हो जाएगा, कि मा सोती थी, तो option number 20 का right answer हो जाएगा, 28 की बात करते है कि अगरबत्ती की सुगंद से थकावत दूर हो गई, तो निम्रिकित वाक्य में, इस वाक्य में पर्युक्त काल बताईए, अगर बत्ती की सुगंद से थकावट दूर हो गई, क्या हुआ थकावट दूर हो गई, तो इस वाक्य में काल बताईए, में काल बताना है, अपूर्ण भूत काल, पूर्ण भूत काल, सामान ने भूत काल, या पूर्ण वर्तमान काल, क्या होगा, या फिर हो जाएगा आपका क्या पून वर्तमानकाल अब देखाई देना है अच्छे से ठीक है अब देख लिजी से पून वर्तमानकाल तो इन में से कौन सा हो जाएगा आपका बताईए कि अगर बत्ति की सुगंद से आपका क्या थकावट दूर हो गई तो काल बताना अपूर्वरतमान काल पूर्वरतमान काल सामान्य वरतमान काल या पूर्वरतमान काल या पूर्वरतमान काल पूर्वरतमान काल तो क्या हो जाएगा आपका सामान्य भूत काल का इसमें परियोग किया गया है तो यह आपके कितने हो जाते है आपक तीस question हमने complete कर लिए है कितने तीस question हमने complete कर लिए है ठीक है तीस question हमने बहुत अच्छे से complete कर लिए है अब आप लोग जिसे भी क्योई भी दिक्कत है वो theory की class ले सकता है आप प्रले इस्ट में जाकर आपको मिल जाएगा अच्छे से देखे और theory class लेजिए सभी question theory से 20 ही होत करती है best class है आप लोग लिजिए तो आपको पर असल जाएगा क्योंकि देखिए मैडम छोरी में रोज दस को कराती है जो रोज की कराने हैं दस जारे question आपको मैडम कराती है और उसके बाद मैडम क्या करती है आपको उसकी साथ साथ आपको इस्टेटिक जीके भी कराती है म मैडम इस्टेटिक जीके का फाइदा यह है कि आप लोगों का रिवीजन चलता रहता है इस्टेटिक जीके का तो आप लोग जाएए एक बार class को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैम कितनी मेहनत करती है और कितनी अच्छे से आप लोगों को पढ़ाती है आपकी सारी problem का solution यहीं पर हो जाए तो दोस्तों जाएए सुबह 6 बज़े आईए और मैडम की किलास लिजिए सुबह 6 बज़े रोज होती है और मैडम की 8 बज़े होती है बाइलोजी की किलास जो आपको बहुत ज़रूरी है आप लोग के लिए लिलना तो जाएए और मैड अंधी में किसी को दिकत है तो सुबह 9 बजलेजी आप लोग हमें फोलो कर सकते हैं इंस्ट्रागराम पर ट्विटर पर फेस्बूक पर टेलेग्राम पर हमें अच्छे से फोलो कर सकते हैं आप लोग जाइए हमसे जूड़ सकते हैं इसका लिंक आपको description में नीचे मिल बहुत